शादी का लड्डू। एक बहुत ही कंजर्वेटिव फैमिली से ताल्लुक रखने वाली शिखा को लड़के वाले देखने आने वाले होते हैं।
पता है शिखा, ये लड़का बहुत ही अच्छा है। अगर ये हाँ बोल देना तो सोच की बन गई तेरी किस्मत।
वाह जी वाह, लड़के ने हाँ कर दी तो किस्मत और ना कर दी तो तो जाने दोगी ना दोस्तों के साथ ऋषिकेश, बोलो माँ।
अरे कुछ तो शर्म कर लड़की, जब देखो तब घूमना। अरे तेरी उम्र में तो मेरे बच्चे हो गए थे।
तभी अभी अपने परिवार के साथ आ जाता है। वो शिखा की ओर देखता ही नहीं है, जबकि शिखा उसे घूर रही होती है।
अरे शिखा, अभी को घर दिखाओ। अरे नहीं नहीं आंटी।
अरे जाओ ना, घर देख कर आओ, शिखा से बात भी कर लेना और समझ भी लो एक दूसरे को। शिखा, जिसे पहले भी कई लड़के देख कर जा चुके थे, उसके लिए ये बड़ी बात नहीं थी। ये टेरेस है, यहाँ से शहर का सबसे अच्छा व्यू दिखता है। मुझे व्यू देखने का बड़ा शौक है।
देखो मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता।
शिखा अभी की तरफ देखने लगती है।
अब मैं किसी और से प्यार करता हूँ। माँ नहीं मान रही है, इसलिए रोज एक लड़की दिखाने ले जाती है। देखो तुम मना कर देना।
हेलो मिस्टर आशिक, मैं क्यों मना कर दूं? तुम्हारी प्रॉब्लम है, तुम मना कर दो। और हाँ, थोड़ा जल्दी कर देना, कल मुझे दोस्तों के साथ जाना है कहीं।
देखो मैं मना करूंगा तो माँ को शक हो जाएगा।
अरे तो मैं क्या करूं? फुकट में टाइम खराब कर दिया। दोनों नीचे आते हैं, जहां अभी का मुंह लटका होता है।
आओ बेटा, कैसा लगा घर?
माँ, मुझे अभी पसंद नहीं है, मैं इससे शादी नहीं कर सकती हूँ।
अरे कैसी बात कर रही हो बेटी, वो ठीक कह रही है आंटी, मैं भी इससे शादी नहीं कर सकता।
सभी चले जाते हैं। माँ, उसका कहीं और प्यार व्यार चल रहा था, बोला तुम मना कर दो तो मैंने मना कर दिया।
झूठ बोल रही है तू, मुझे तो लगता है कि तेरा ही कहीं।
तौबा तौबा माँ, कैसी बात कर रही हो? अब जल्दी से मैं चली पैकिंग करने। वहीं अभी के घर उसकी माँ।
देखा, उस लड़की ने खुद ही मना कर दिया।
अरे मेरी तो किस्मत ही खराब है, जिस लड़की के पीछे तू लगा है वो जानता भी है कैसी है। बेटा वो तेरे साथ तेरे पैसों के लिए है सिर्फ, क्यों समझ नहीं रहा? शिखा जैसी लड़कियां जिस घर की बहू बनेगी उजाला करेगी घर में।
लेकिन माँ रिमी भी अच्छी लड़की है, एक बार मेरे कहने पर मिल तो लो उससे।
हम्म, ले आना कल।
अभी खुश हो जाता है और अगले दिन रिम्मी को लेकर माँ के पास पहुंचता है।
पता है रिम्मी, कल माँ फिर एक लड़की को दिखाने ले गई थी। मैंने तो उस लड़की से साफ कह दिया कि मैं किसी और से प्यार करता हूँ।
हम्म, तुम्हारी माँ की उम्र हो रही है, लेकिन समझ नहीं आता, ना खुद चैन लेगी ना लेने देगी। तभी वहां माँ आ जाती है। किसके चैन की बात कर रही हो रिम्मी? अभी मुझे जरा पानी ला दोगी प्लीज? मैं तब तक आंटी से बात करती हूँ।
<laughs> ओके ठीक है माँ, प्लीज रिम्मी को समझने की कोशिश करना। And Rimmi, be sweet as you are.
अभी चला जाता है, लेकिन फिर वो किसी काम से वापस माँ के पास आता है, जहां उसके कान में रिम्मी की आवाज पड़ती है। देख बुढ़िया, तुझे सास बनवाने का मुझे कोई शौक नहीं है, लेकिन करूँ क्या, तेरे बेटे से मोटी पार्टी कोई समझ में नहीं आ रही है। तभी वहां अभी आ जाता है।
ये कैसे बात कर रही है तुम मेरी माँ से?
चिल्लाओ मत, मैं किसी की ऊंची आवाज नहीं सुन सकती।
माँ, आप इस लड़की के बारे में सच बोल रही थी, निकल जाओ मेरे घर से।
रिम्मी के जाने के बाद,
माँ, मैं इसे बहुत अच्छी लड़की समझता था, लेकिन
कोई बात नहीं बेटा, परेशान ना हो, तू जा कहीं घूम कर आ। अब क्या, एक और शिखा निकली ऋषिकेश के लिए, तो अभी भी वहीं आ जाता है और दोनों का आमना सामना हो जाता है। अरे तुम यहाँ, क्या बात है, कहाँ है तुम्हारी वो दोस्त?
अब वो तो वही है, मैं तो बस अकेला ही आ गया।
ओह, तो तुम हमारे ग्रुप के साथ आ जाओ ना, अगर तुम्हारी वाली को बुरा ना लगे तो। अभी को अब शिखा के मुंह से ये बात पसंद तो नहीं आती है, लेकिन बेचारा कहता भी तो क्या।
हाँ।
अब क्या, शिखा के साथ बिताए दो दिन में ही अभी को उससे प्यार हो जाता है।
तुम कितना रसीला गाना गाती हो।
वैसे तुम भी कम अच्छा नहीं गाते।
हाँ, कॉलेज में स्टेज पर गाता था।
हम्म, वहीं से तुमको प्यार भी हुआ होगा। वैसे तुम बहुत डेडिकेटेड हो।
देखो, मैं अब उस रिश्ते में नहीं हूँ।
और अभी शिखा को सारी बात बता देता है। <laughs> अरे ये क्या बात हुई, ऐसे तो फिर मैं ही अच्छी रही जो इन सब चक्करों में पड़ी ही नहीं।
हाँ, ये तो है, तुम तो अच्छी हो ही। तो क्या मैं घर आकर बात कर सकता हूँ तुम्हारी मम्मी से हमारी शादी की?
शिखा को भी अभी पसंद आ गया था, वो शर्मा जाती है। घर आकर अभी माँ से सारी बात करता है और शाम को सभी शिखा के घर जाते हैं, जहां दोनों की शादी तय।